Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम पढ़ने वाले हैं Bcom 4th sem का Income tax का unit 2, जो कि है computation of Tax Liability। सबसे पहले जानते हैं methods of taxation. Methods of taxation में दो तरह के मेथड दिए गए हैं, एक है स्टेप सिस्टम और दूसरा है स्लैब सिस्टम। स्टेप सिस्टम ये पुराना सिस्टम है, ये इंडिया में पहले ही हमने, आ, हमारे इंडिया से पहले ही हट चुका है। ये थर्टी फर्स्ट मार्च 1939 तक ही अपने इंडिया में था, अब उसके बाद से ये डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। स्टेप सिस्टम में होता क्या है कि जितना भी, जैसे 2,50,000 से जितने भी, अ, 2,50,000 के नीचे वाले इनकम ग्रुप के लोग हैं उन्हें बिल्कुल भी टैक्स नहीं लगता है। 2,50,000 से 5 लाख तक के लोगों को पचा-, 5% टैक्स लगता है। 5 लाख एक रुपये से 10 लाख रुपए तक 20% टैक्स लगता है और 10 लाख के ऊपर लोगों को 30% टैक्स लगता है। तो यानी फॉर एग्जांपल अगर आपकी, अ, इनकम है 5,50,000 रुपये, तो आपकी इनकम ये आती है पाँच लाख एक हज़-, अ, पाँच लाख एक रुपये से 10 लाख रुपए के बीच में, इसलिए आपको लगेगा 20% टैक्स टोटल इनकम पे, यानी कि जितनी भी आपकी टोटल इनकम है, मतलब 5,50,000 पे डायरेक्ट 20% टैक्स आपका लग जाएगा और उसमें हो जाएगा हेल्थ एंड एजुकेशन सेस 4% ऐड। और जो स्लैब सिस्टम होती है, स्लैब सिस्टम में ऐसा होता है कि जितनी आपकी कमाई है उसे डिवाइड कर दिया जाता है और ये सिस्टम जो है वो अभी भी इंडिया में चल रहा है। स्लैब सिस्टम ऐसा होता है अगर आपने 2,50,000 के नीचे जितनी भी कमाई की है, पहले जितनी 2,50,000 तक की आपकी कमाई है उस पर बिल्कुल भी टैक्स नहीं लगता है। 2,50,000 के ऊपर से जितनी कमाई आपकी होती है, यानी 2,50,000 जो हुए उस पर तो कोई, अ, टैक्स लगा ही नहीं, उसके ऊपर जो कमाई हुई, मतलब उसके ऊपर अगर आपने और 2,50,000 रुपये कमाए तो उस पर 5% टैक्स और, अ, मतलब 5 लाख तक अब ये हो गया अपना, और उस पर अगर और 5 लाख कमाए तो फिर आपके, अ, 20% टैक्स इस तरीके से लगता है। यानी कि अगर आपने 5,50,000 रुपये, अ, इनकम है अगर आपकी, तो आपको सबसे पहले 2,25,000 पे बिल्कुल भी टैक्स नहीं लगेगा। उसके बाद 2,50,000 से 5 लाख तक 5% टैक्स लगेगा, मतलब कि 12,500, और उसके बाद पा-, अ, 5 लाख से 5,50,000 तक, मतलब 50,000 पे 20% टैक्स, इस तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा। और उस पर फिर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस जो है वो 4% लग जाएगा। अ, उसके बाद जितनी भी अमाउंट आएगी वो होगी tax payable. Rounding off of income and tax. Rounding off मतलब नियरेस्ट टू 10 रुपीज़ के करीब, मतलब 10 रुपीज़ के करीब जो वैल्यू होती है वो कैलकुलेट करना, इनकम की भी और टैक्स की भी। तो इनकम, अ, अगर जैसे अपनी इनकम हुई है One lakh thirty nine thousand eight hundred and forty four तो वो फोर्टी फोर जो है उसे नियरेस्ट टेन के मल्टीपल के आ, करीब लाएंगे। मतलब फोर्टी फोर है तो फोर्टी फोर किसके करीब है, फोर्टी के करीब है, तो इसीलिए हम उसे मानेंगे one lakh thirty nine thousand eight hundred and forty rupees, ना कि one lakh thirty nine thousand eight hundred forty four. ठीक है, और वैसे ही टैक्स के लिए भी वैसा ही होता है। अगर आपका टैक्स अगर जैसे कि यहाँ पर आया है twenty five thousand two hundred seventy two rupees, तो उसे हम मानेंगे twenty five thousand two hundred and seventy rupees, क्योंकि सेवेंटी जो है वो सेवेंटी टू के नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ टेन है। ओके, ये कुछ ज़्यादा लॉजिकल नहीं है, इसे समझ ले तो समझ जाता है। अब जानते हैं रिबेट ऑफ टैक्स क्या होता है। रिबेट यानी कि आपको थोड़ी छूट दी जाती है। अगर आपकी इनकम एनुअल इनकम तीन लाख पचास हज़ार से कम है तो आपको दो हज़ार पाँच सौ रुपये की छूट दी जाती है। और वो किसे दी जाती है? अगर वो एक ही बंदा है, मतलब एक बंदा इंडिविजुअल है और वो इंडिया का रेसिडेंट है प्रीवियस ईयर से, तो उसे छूट दी जाती है। और अगर उसकी इनकम तीन हज़ार तीन लाख पचास हज़ार से कम है तभी उसे छूट मिलती है। और कितनी छूट मिलती है? तो दो हज़ार पाँच सौ रुपये की। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.